हेलो स्टूडेंट, मैं गुड्डू सर आप सभी के इस वीडियो में स्वागत करता हूं। स्टूडेंट देखिए, आज हम आपके सामने जो टॉपिक लेकर आए हैं वो टॉपिक कहाँ से है? इलेवन से है। और कहाँ से लिए हैं इसको? trigonometry से लिए हैं, अर्थात त्रिकोणमिति से लिए हैं। तो स्टूडेंट चलिए आज हम जो है त्रिकोणमिति से जो है रिलेटेड कुछ जो है बातें सीखते हैं और देखते हैं कि जो है अगर कभी भी त्रिकोणमिति से, ठीक है, अर्थात trigonometry से अगर कोई क्वेश्चन आता है तो हम उसको किस प्रकार से समझेंगे। तो सबसे पहली बात तो एक चीज़ और है कि जैसे हमारे पास में कभी एंगल वगैरह दिया होता है, ठीक है, इकाइयाँ दी होती हैं, तो सबसे पहले समझिए स्टूडेंट कि इकाई जो है मुख्यतः कितने भागों में बांटी गई है। तो स्टूडेंट इकाई का जो मुख्य जो है भाग है वो तीन है। कौन कौन से हैं यहाँ पर लिखा भी हूँ मैं। एक होता है खास्टिक पद्धति, जिसको इंग्लिश में कहते हैं सेक्साजेसिमल सिस्टम बोलते हैं, और दूसरा जो होता है शतिक पद्धति होते हैं, जिसको बोलते हैं जो है सेंटेसिमल सिस्टम बोलते हैं। क्या बोलते हैं? सेंटेसिमल सिस्टम बोलते हैं। और जो तीसरा होता है स्टूडेंट वो आपका है रेडियन या वृत्तीय पद्धति, अर्थात रेडियन या सर्कुलर सिस्टम। ये तीन पद्धतियाँ होती हैं स्टूडेंट। इन तीन पद्धतियों का हम इस्तेमाल करते हैं कहाँ पर? एंगल को चेंज करने में। जैसे डिग्री में है तो किसी दूसरे फॉर्म में लिख दें, डिग्री में है मिनट में कर दें, मिनट में है सेकंड में कर दें, या ग्रेड में कर दें, तो ये सब आप, या रेडियन में कन्वर्ट कर दें, तो ये सब क्या है? ये सब जो है एक इकाई से दूसरे इकाई में एंगल को चेंज करना होता है, इसी को कहते हैं। ठीक है, चलिए यहाँ पर पहले एक काम करते हैं, थोड़ा सा अगर हम ये समझ लेंगे कि ये खास्टिक पद्धति अर्थात सेक्साजेसिमल सिस्टम होता क्या है। सबसे पहले चलो इसको जान लेते हैं। तो स्टूडेंट इसमें कुछ नहीं होता है। इस सिस्टम में क्या होता है, किसकी बात कर रहा हूँ? शिक्षा की बात कर रहा हूँ। स्टूडेंट इस पद्धति में जो हमारे पास में देखिए, जैसे हमारे पास एक समकोण होता है, समकोण तो आप जानते ही हो, 90 डिग्री को बोलते हैं समकोण। ठीक है, समकोण को हम क्या करते हैं, 90 बराबर भागों में बांट देते हैं। अगर जैसे समकोण है उसको कितने भागों में बांटोगे? 90 भागों में बांटोगे। और सोचो जब 90 भागों में बांटोगे तो उसका जो एक भाग होगा, 90 भाग में बांटे, जैसे समकोण है, समकोण में वैसे भी जानते हो 90 अंश होता है, और 90 अंश को कितने भागों में बांट रहे हो? ठीक है, 90 अंश को 90 ही भागों में बांट रहे हो, तो कितना अंश आए, कितना आएगा उसमें, कितने भाग बनेंगे? 90 भाग बनेंगे। तो उसका जो एक भाग होगा उसको स्टूडेंट हम क्या बोलते हैं, अंश बोलते हैं, अर्थात डिग्री बोलते हैं। समझ में आ गया होगा। इसमें कुछ भी ज़्यादा नहीं करना है, केवल छोटी छोटी बातें बतानी है हमको। मतलब 90 जो डिग्री है उसको 90 भागों में बांटोगे, कितना? नब्बे को देखिए समकोण, समकोण में अगर हम बात करते हैं कि डिग्री कितनी होती है तो भाई समकोण में नब्बे अंश होता है, ठीक है। और उसे नब्बे भागों में बांट दो तो उसे हम क्या बोलेंगे? एक अंश बोलते हैं, ठीक है। वही देखो यहाँ लिखे भी होंगे। देखिए इस पद्धति में एक समकोण को नब्बे बराबर भागों में बांटा जाता है और प्रत्येक भाग को अंश कहते हैं, ठीक है। प्रत्येक भाग को क्या कहेंगे? अंश कहेंगे। तो चलिए ठीक है, एक समकोण को अगर नब्बे बराबर भागों में बांट देते हैं तो प्रत्येक भाग को हम क्या बोलते हैं? अंश बोलते हैं। अब आगे चलिए बात करते हैं। अब एक अंश जैसे हमको मिल गया, भाई प्रत्येक भाग को अंश कहते हैं ना, तो उसका एक भाग ले लिया, तो एक भाग हमारा क्या है बोलिए? अंश है। अगर उस एक भाग को हम साठ भागों में बांट दें, कितने? साठ बराबर भागों में बांट दें, एक अंश की बात कर रहा हूं, एक अंश को साठ बराबर भागों में अगर स्टूडेंट बांट दिया जाए तो उसका एक जो भाग होता है उस एक भाग को हम लोग मिनट बोलते हैं। क्या बोलते हैं? मिनट। अब समझिए, अब एक मिनट हमको मिल गया, ठीक है। अब उस एक मिनट को अगर हम साठ भागों में बांट देते हैं, कितने भागों में बेटा? साठ बराबर भागों में बांट देते हैं, तो प्रत्येक जो भाग होता है उस भाग को हम लोग सेकेंड बोलते हैं। बात समझ में आ गया होगा, यही यहाँ पर लिखा है, ठीक है। इंग्लिश में लिखने की यहाँ पर ज़्यादा ज़रूरत नहीं थी, इसलिए इंग्लिश नहीं लिखा, क्योंकि इसमें कुछ करना नहीं है। इसमें तो केवल सिर्फ सिंपल सा था कि अगर किसी समकोण को नब्बे बराबर भागों में बांट देते हैं तो उस प्रत्येक भाग को हम क्या बोलेंगे? एक अंश बोलेंगे। और एक अंश को साठ भाग बराबर भागों में बांटेंगे तो जो प्रत्येक भाग मिलेगा हमको उसको एक मिनट बोलते हैं। और एक मिनट को साठ बराबर भागों में बांट देते हैं, जो प्रत्येक भाग हमको मिलेगा प्रत्येक भाग को हम बोलेंगे एक सेकंड बोलेंगे। जैसे यहाँ पर लिखा भी होगा, देखिए इस पद्धति में एक समकोण को नब्बे बराबर भागों में बांटा जाता है, प्रत्येक भाग को, ठीक है, अंश कहते हैं। इसी प्रकार प्रत्येक अंश को साठ बराबर भागों में बांटा जाता है, प्रत्येक भाग को मिनट कहते हैं। अब एक मिनट को साठ बराबर भागों में बांटा जाता है, प्रत्येक भाग को सेकंड कहते हैं। तो वही लिखा हूँ। अच्छा देखिए यहाँ पर जैसे ऊपर एक डैश है तो इसको हम स्टूडेंट मिनट बोलते हैं, और डबल डैश लगा हो तो क्या बोलेंगे इसी को? इसी को सेकंड। तो देखिए एक समकोण बराबर कितना होता है? नब्बे अंश होता है। बात समझिए, अब इसको नब्बे से नब्बे अंश होता है। अब आगे बढ़िए, एक अंश बराबर कितना होता है? साठ मिनट होता है, और एक मिनट बराबर साठ सेकंड होता है। क्लियर हो गया होगा। तो चलिए अब आगे बढ़ता है, क्योंकि यहाँ पर बात समझिएगा कि आपको हमने बताया कि अगर समकोण के फ़र्क समझिए, अगर किसी एक समकोण को 90 बराबर भागों में बांटेंगे तो प्रत्येक भाग को क्या कहेंगे? अंश कहेंगे। तो समकोण है, उसको 90 बराबर भागों में बांट दिया गया, ठीक है। तो वही हमारा क्या हो गया? वही हमारा क्या हो गया? अंश हो गया। भाई नब्बे नब्बे भागों में अंश बटेगा तो मतलब नब्बे अंश हो जाएगा, अर्थात एक समकोण में नब्बे अंश है। अब इसी प्रकार से शतिक पद्धति भी होती है। शतिक पद्धति में क्या होता है? ये इसी तरह सेम सेम होता है। अब आइए बात करते हैं किस पर हम शतिक पद्धति पे बात करते हैं। किस पे बात करते हैं? शतिक पद्धति पे बात करते हैं, जिसे हम क्या बोलते हैं? सेंटेसिमल सिस्टम बोलते हैं, ठीक है बेटा। अब इसमें समझिए क्या होता है। इसमें हम एक समकोण को कितने भागों में बांटते हैं? सौ बराबर भागों में बांटते हैं, और प्रत्येक भाग को हम लोग क्या बोलते हैं? कोटि बोलते हैं, और इंग्लिश में इसे ग्रेड बोलेंगे, ठीक है। बात फिर से समझ लीजिए, यहाँ पर एक जो है किसकी बात कर रहा हूँ? एक समकोण की बात कर रहा हूँ। एक समकोण को जो है सौ बराबर भागों में बांटते हैं, प्रत्येक भाग को क्या बोला जाता है? कोटि बोला जाता है, अर्थात ग्रेड बोला जाता है। क्लियर हो गया होगा। अब एक ग्रेड को क्या करेंगे? सौ बराबर भागों में जब बांटते हैं बेटा, तो प्रत्येक भाग को हम क्या बोलते हैं वहां पर? मिनट बोलते हैं। और इसी प्रकार से प्रत्येक मिनट को सौ बराबर भागों में बांटते हैं। कितने भागों में? सौ बराबर भागों में बांटते हैं, उसी को हम क्या बोलते हैं? सेकंड बोलते हैं। जैसे कि यहाँ लिखा भी है, देखो एक समकोण को सौ बराबर भागों में बांटा गया, तो बेटा यहाँ पर देखिए ग्रेड बोला गया इसको ना। फिर उसके बाद क्या हुआ? एक ग्रेड को सौ बराबर भागों में बांटा गया तो उसे क्या बोला गया? मिनट बोला गया। अब आगे देखिए, एक मिनट को सौ बराबर भागों में बांटा गया तो उसे क्या बोला गया? सेकंड बोला गया। तो ये सब सिस्टमें होती हैं, इनको सबको तैयार करना होता है, ठीक। और अब यहाँ पर हम बात करेंगे किसके लिए? यहाँ पर बात करेंगे रेडियन या वृत्तीय पद्धति, अर्थात रेडियन और सर्कुलर सिस्टम की बात करेंगे। देखिए इस पद्धति में कोण की माप रेड कोण की माप का मात्रक रेडियन होता है, ठीक है। इस पद्धति में क्या होता है? कोण का माप का जो मात्रक होता है बेटा वो क्या होता है? रेडियन होता है। दूसरी चीज यहाँ पर स्टूडेंट यहाँ पर समझो, रेडियन वह कोण है जो किसी वृत्त के केंद्र पर, किसी वृत्त के केंद्र पर उसकी त्रिज्या के बराबर की चाप बनाता है। इसे, ठीक है, किसे जैसे वन सी द्वारा प्रदर्शित किया जाता है। वन सी क्या मतलब? जैसे मान लीजिए कि आपके पास कोई एक वृत्त है और उस वृत्त का केंद्र ये ओ है और इसकी जो रेडियस है वन है और इसकी जो चाप है, ठीक है, ये भी वन है। तो बेटा ये जो कोण होगा ये भी वन मतलब रेडियन ही होगा। वही यहाँ पर लिख दिया गया है कि तब उस दशा में क्या होगा, इसे वन सी द्वारा प्रदर्शित किया जाता है। ठीक है, तो मतलब सी अगर लगा देंगे तो समझ जाना कि आपका रेडियन है। तो चलिए अब जो है ज़्यादा समय नहीं नष्ट करते हैं और इस क्वेश्चन को समझने का प्रयत्न करते हैं। देखो स्टूडेंट, यहाँ पर सबसे पहली बात है कि यहाँ पर हम लिखेंगे हल, ठीक है, और उसके बाद देखिए यहाँ पर हम लोग करेंगे क्या, हम लोगों को क्या है कि इसको रेडियन बदलना है। तो पहले हम लोग इसको लिख लेंगे 45 अंश और 20 मिनट और 10 सेकेंड। तो पहले काम करो, पहले देखिए सेकंड को सेकंड को मिनट में कन्वर्ट करो। तो भाई सेकंड 10 सेकंड है, अगर आप इसको मिनट में करोगे तो आपको 60 से डिवाइड करना पड़ेगा। तो स्टूडेंट क्या हो गया, ये ये मिनट में हो गया। अब इस जगह से देखिए इसको हम अगर काट भी देते हैं तो वन बाई सिक्स मिनट हो गया। ठीक है, बात समझ में आ गया होगा, मिनट में कन्वर्ट कर लिया कि नहीं कर लिया। अब इसके बाद स्टूडेंट हम लोग करते क्या है, मिनट को हम लोग डिग्री, देखिए अगर ये मिनट में हो गया, मिनट में हो गया ना, अब देखिए क्या हो जाएगा ये, इसको चाहो तो डिवाइड कर दो थोड़ा सा, तो यहाँ पर देखिए डिवाइड करेंगे वन को सिक्स से, तो देखिए पॉइंट बढ़ाएंगे टेन हो गया, सिक्स वन जा सिक्स, कितना बचेगा फोर हो गया, और पॉइंट बढ़ाई हो गया फोर्टी, सिक्स सिक्स जा थर्टी सिक्स, कितना बचेगा भाई इसमें, इसमें आपका बच जाएगा फिर से आपका वही फोर्टी ही बच जाएगा। ठीक है, तो मतलब फोर ही बचेगा, फिर फोर्टी हो जाएगा। चलो इसको ऐसे रहने देते हैं, कोई दिक्कत यहाँ पर नहीं है ज़्यादा। ठीक है, तो यहाँ पर स्टूडेंट हम लोग करेंगे क्या, यहाँ पर अब हमारा काम होता है कि जैसे ट्वेंटी मिनट टेन सेकेंड है, ठीक है, तो हम इस चीज़ को यहाँ लिख सकते हैं ट्वेंटी मिनट, ठीक है, और ट्वेंटी मिनट है, और ये कितना आया है वन अपॉन सिक्स, क्या हो गया, ये भी मिनट में हो गया है, दोनों मिनट में हो गया ना। और मैंने आपको बताया कि अगर आप वन देखिए, जैसे यहाँ पर क्या था, वन को सिक्स से अगर डिवाइड कर दोगे, किससे किसकी बात कर रहा हूँ, वन को अगर हम सिक्स से डिवाइड करेंगे तो देखिए क्या होगा, पॉइंट बढ़ाएंगे टेन होगा, और सिक्स वन जा सिक्स, फोर बचेगा। ठीक है, फिर यहाँ जीरो बढ़ा दिया तो हो गया फोर्टी, और सिक्स सिक्स जा, यहाँ सिक्स लिखिए, सिक्स सिक्स जा थर्टी सिक्स, और थर्टी सिक्स, और इसमें से सब्ट्रैक्ट करेंगे तो स्टूडेंट क्या आ जाएगा, फोर बच जाएगा। ठीक है, फिर देखिए पॉइंट बढ़ा फोर्टी हो गया, और सिक्स सिक्स जा, ये भी थर्टी सिक्स हो गया। तो स्टूडेंट मैं देख रहा हूँ कि यहाँ पर क्या हो रहा है, वन पॉइंट सिक्स सिक्स हो रहा है ना। तो हम चाहें तो हम इस यहाँ पर हम क्या लिख सकते हैं, इसको इसको लिख सकते थे, यहाँ ट्वेंटी मिनट तो है ही है, इसको लिख सकते हैं पॉइंट वन सिक्स सेवन लिखते हैं, सिक्स सेवन, अब ये मिनट में हो गया ना, हम चाहें तो इन दोनों को ऐड कर लें तो हो जाएगा twenty point one six seven और ये मिनट में हो गया कि नहीं। तो देखिए इस प्रकार से आप क्या कर सकते हो, सेकेंड को पहले मिनट में किया, अब देखिए ये ट्वेंटी मिनट तो था ही, यहाँ टेन मिनट टेन था सेकंड में, तो इसकी जगह पे देखिए टेन सेकंड की वैल्यू ये था तो यहाँ पर रख दिया। अब इसको जो है इससे डिवाइड कर दिया तो भाई इतना आ गया। अब देखिए ये भी मिनट ये भी मिनट है, दोनों मिनट को मैंने ऐड कर दिया, इतना मिनट हो गया टोटल। अब मिनट है, अब इस मिनट को हमको क्या करना है, हमको इसको डिग्री में कन्वर्ट करना है। किसमें करना है, डिग्री में। तो डिग्री में करने के लिए हमको क्या करना पड़ेगा, इसको इसको तुरंत जो है ट्वेंटी और वन सिक्स सेवन इसको हमको क्या करना पड़ेगा, इसको सिक्सटी से डिवाइड करना पड़ेगा, ठीक है। अब स्टूडेंट ये क्या हो गया, ये हमारा हो गया इसमें, किसमें हो गया, ये डिग्री में हो गया। तो कहने का मतलब इतना बराबर इतना डिग्री होता है। तो हमारे पास है क्या, हमारे पास है फोर्टी फाइव, ठीक है। और इधर देखिए ये जो चीज़ यहाँ लिखा हुआ है, ठीक है, ये डिग्री में है। अगर मैं इसको डिवाइड करूँ तो देखिए यही चीज़ हमारा क्या हो जाएगा, जैसे ट्वेंटी है और यहाँ पर वन सिक्स सेवन अपान सिक्सटी है। अगर सिक्सटी से इसको डिवाइड कर दूँ तो देखिए यही चीज़ हमारा क्या बन जाएगा, इसको डिवाइड करेंगे देखिए तो क्या आएगा इसमें, इसमें आएगा पॉइंट थ्री थ्री सिक्स हो जाएगा, ठीक है, ये चीज़ बन गया। तो अब स्टूडेंट देखिए क्या बन जाएगा, ये इसमें रखो वैल्यू तो हो जाएगा पैंतालीस डिग्री ट्वेंटी मिनट और ten second equal to forty five, ये तो डिग्री में ही है, प्लस में इतना डिग्री और आ गया है, ठीक है, तो दशमलव तीन तीन छः डिग्री आ गया है। अब इसको जब स्टूडेंट जोड़ेंगे तो हो जाएगा पैंतालीस दशमलव तीन तीन छः डिग्री आ गया, ठीक है। अब देखिए मैंने डिग्री में कन्वर्ट तो कर लिया, अब इसको क्या करना होगा, अब स्टूडेंट यहाँ पर हम लोग करेंगे क्या, हम लोग जो है इसको रेडियन में कन्वर्ट करेंगे। तो रेडियन में करने के लिए पाई से गुणा करते हैं और एक सौ अस्सी से डिवाइड कर देते हैं। तो स्टूडेंट जब इसको हम डिवाइड वगैरह करेंगे तो देखिए forty five point three three six है, ठीक है, और इसकी वैल्यू क्या आएगी, तीन दशमलव एक चार एक पाँच नौ भागे एक सौ अस्सी। स्टूडेंट जब इसको हम डिवाइड करते हैं तो दशमलव सात नौ आ जाता है। तो यही स्टूडेंट हमारा क्या होगा, रे मतलब आंसर हो जाएगा। तो इस प्रकार से इस क्वेश्चन को आप जो है कैलकुलेशन यहाँ पर है, थोड़ा सा गुणा भाग है, गुणा भाग तो आपको करना ही पड़ेगा, ठीक है। तो आप इसको इस तरीके से आप इसको आसानी से लगा भी सकते हो। तो चलिए ठीक है, आपसे जो है नए वीडियो में मुलाकात होती है। अगर आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को लाइक कर दीजिए, सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन की बटन को अवश्य दबा दीजिए। Thank you.